Hello friends, Assalamualaikum and welcome back to my channel. आज के इस वीडियो में हम बनाने वाले हैं instant chicken fry. तो चलिए शुरू करते हैं। Instant chicken fry बनाने के लिए सबसे पहले हम 250 ग्राम chicken को बहुत अच्छे से हल्दी और अदरक लहसुन डाल के बॉईल कर लेंगे। यहाँ पर हमने chicken को बहुत अच्छे से बॉईल कर लिया है। अब हम इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे one teaspoon full. Quarter teaspoon हम इसमें हल्दी पाउडर ऐड करेंगे और लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे इसमें वन टेबल स्पून फुल। आप चाहें तो इसमें मिर्च की क्वांटिटी कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब हम इसमें हाफ़ कप के उतना पानी ऐड करेंगे। आप देख सकते हैं ये मैंने नॉर्मल वाला कप लिया है, इससे मैंने इसमें हाफ़ कप पानी ऐड किया है। और अब मैं इसमें ऐड करूँगी गरम मसाला पाउडर। ये हाफ़ टी स्पून गरम मसाला पाउडर है और हाफ़ टी स्पून हम इसमें नमक ऐड करेंगे और इसे हम दो विज़ल लगा लेंगे, यानी कि दो सीटी दे देंगे ढक्कन लगाकर। नमक और लाल मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें, हमने यहाँ पर अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाला है। और यहाँ पर हम कुछ हरे मसाले ले लेंगे। यहाँ पर मैंने लहसुन की कलियों को बारीक कट करके रखा हुआ है और हरी मिर्च को भी बारीक कट कर लिया है और ये कड़ी पत्ता है और हाफ लेमन हमने लिया है, हाफ लेमन का इसमें हम यूज़ करेंगे। अब हम चेक कर लेंगे, यहाँ पर chicken जो है बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो गया है दो विज़ल में, आप देख सकते हैं। और इसका जो हमने हाफ का पानी डाला था वो भी ड्राई हो गया है। तो अब हम इसमें three to four tablespoon oil add करेंगे, कुकिंग ऑयल। अब हम इसमें वन टीस्पून फुल काली मिर्च का पाउडर डालेंगे। काली मिर्च ऑप्शनल है, आप चाहे तो डालें वरना आप स्किप भी कर सकते हैं। अब हम इसमें वन टीस्पून फुल धनिया पाउडर ऐड करेंगे और जो हमने हरा मसाला कट करके रखा था वो ऐड कर देंगे इसमें और इसे ऐड करके अच्छे से हम मिक्स करके गैस पे चढ़ा देंगे। Chicken और मसाले बहुत अच्छे से मिक्स हो गए हैं तो हम इसे ऐसे ही लो फ्लेम पे भूनते जाएंगे। उसके बाद हम फ्लेम हाई करके भूनेंगे। दस मिनट आपको भूनना है। आप देख सकते हैं कि chicken बहुत अच्छे से भुन गया है और यहाँ पर जो सारे पीसेस है इसको भी मसाला बहुत अच्छे से कोट हो गया है। अब हम फ्लेम को लो कर देंगे। अब हम इसमें हाफ लेमन जूस ऐड करेंगे। जो लेमन हमने लिया था इसके सीड्स हमने सेपरेट कर लिए हैं। हम इसमें हाफ लेमन जूस ऐड करेंगे। अब चेक करेंगे कि chicken गला है या नहीं। तो आप देख सकते हैं कि chicken कितने अच्छे से सॉफ्ट हो गया है। और ये है इसका फाइनल लुक। आप भी बनाइए और ट्राई करिए झटपट बन जाने वाला instant chicken fry. बहुत जल्दी फटाफट ये बन के रेडी होता है और इसमें chicken भी जो है बहुत अच्छे से गल जाता है, सॉफ्ट हो जाता है। तो आप भी इसे बनाइए और ट्राई करिए और मुझे इंस्टाग्राम पे इस रेसिपी के साथ ज़रूर टैग करिए। तो मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।